पचास लाग से कम के टेंडर अब जारी नहीं होंगे ग्रेटर नोइडा प्राधिकरर ने पचास लाग से नीचे के टेंडर जारी नहीं करने का फैसला लिया है इस पर अधिकारीों का कहना है कि छोटे छोटे टेंडर जारी करने पर उनकी अलग अलग फाइल तयार करनी पड़ती है साथ ही उनकी अलग देखरेख भी करनी पड़ती है उस पर नियंतर रखना काफी मुश्किल है इस सब में काफी समय और पैसा बरबाद होता है फैसले की जानकारी मिलने पर छोटे ठेकेदार काफी परेशान है बुद्दवार को इस संबन में अफसरों से बात करने 30 से 40 ठेकेदार प्रादी करण कार्याले पहुँचे वहाँ सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें गेट पर ही रोग दिया पूर्व मुख्य सचीव नीरा यादव की सजा एक साल घटाई गई जमीन आवंटन घुटाले में उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्य सचीव नीरा यादव की सजा को बरकरार रखा गया लेकिन उनकी तीन साल कैद सजा को घटा कर दो साल कर दिया गया है CBI ने आरोप लगाया था कि वर्ष 1971 के बैच में IS अधिकारी नीरा ने नोईडा में मुख्य कारियाले अधिकारी के पत पर रहते हुए नियमों का उलंगन किया था प्राधिकरण से गायब 6 फाइले मिली 34 की तलाश जारी यमुना प्राधिकरण में संपत्ती विभाग की 40 फाइले गायब है बुद्दवार को इन में से 6 फाइले मिल गई बाकी फाइलों की तलाश जारी है मुख कारेपालक अधिकारी ने विभाग के संबंदित अधिकारियों को फाइल खोजने के लिए एक दिन का समय दिया है सबी फाइल नहीं मिलने पर अधिकारियों के खिलाफ एफायार दर्ज होगी यमुना प्राधिकरण के संपत्ती विभाग में 83 फाइल गायब थी जो सेक्टर 18 और सेक्टर 20 के भुगंडों की थी काफी तलाश कराने के बाद 43 फाइल अलमारी में रखी मिल गए लेकिन 40 फाइलों का अभी तक पता नहीं चलाए 10,000 करोड के खर्च पर 3400 परिवार होंगे विस्थापित जेवर एरपोर्ट के लिए जमीन का अधिकरण एक महीने में शुरू हो जाएगा इसके लिए एक हफ़ते के अंदर अधिकरण करने वाली टीम के अधिकारियों की तैनाती हो जाएगी पहले चरण में 1250 हिक्टर जमीन का अधिकरण होगा साथ ही आठ गाउं को विस्थापित किया जाएगा मुख कारेपालक अधिकारी डॉक्टर अरुवी सिन ने बताया कि जेवर एरपोर्ट 3000 हिक्टर जमीन पर बनेगा इसके लिए जमीन का अधिकरण दो चरण में होगा पहले चरण में 1250 हिक्टर जमीन का विक्षित किया जाएगा जमीन का अधिकरण एक महिने के अंदर शुरू हो जाएगा निर्माण में देरी की तो बिल्डर को भरना पड़ेगा विलम शुलक रियल स्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी रेरा के तहट प्रंजी करण कराने वाले बिल्डर आप प्रशासन वर निवेशकों की रडार पर रहेंगे तैस समय पर निर्माण पूरा नहीं होने पर बिल्डर को विलम शुलक यानि लेट फाइन देना होगा बिल्डर को ये जुर्माना उसी बयाजदर पर देना होगा जो बयाजदर उभखताओं से मासिक किस्त वसूर्ते समय लिया जाता है यदि बिल्डर ऐसा नहीं करता है तो रेरा के तहट उस पर सक्त कारवाई की जाएगी